आप देख रहें इंटिया न्यूस सबसे पहले देश आपके साथ मैं रशना बंसल इरान और इस्राइल के बीच में जंग चल रही थी लेकिन प्रॉक्सी अब इसका खामियाजा भुगते हुए नजर आ रहे हैं और जो सबसे ज़ादा खामियाजा इस वक्त भुगता है वो हिस्राइल और लेवनन के बीच में तनाव बढ़ गया है जबनन में इस्रेल का घुम करने के लिए कि तरफ से अब आप चौरी तो ए प्राइग्णा नाभी की आपकी दसे जूर्फ अंतनाहाने निए जश्विश हैом है सरस्राव साहर कर दिश lt 215 को यहां पर इस ग सुझालते हूए आई यहां आईडिये अफ न शुरू करतिया है कि तेमाम ऐसी तस्मीरे हैं जो सामने आ है जो बता रही है न तो आईडियाफ के सामने चुनाइए कम है और आप मुश्किलें लेबनन के सामने खड़ी होती हुए नसर आ रही है हिजबुला के सामने खड़ी होती हुए नसर आ रही है ये पूरी ख़बर क्या है ये आप जान लीजे लेबनन में इस्रेली सेना गुज गई है पक्तरवन बाहर उनके पास ने है आजी लदी के साथ में एंट्री कर लिया है यानि कि यहां मोटशा समालते हुए बड़े हमले की तैयारी अब ग्राउन पर है हजारों सेनेक लेबनानी सीवा में घुज गए हैं तीन इलाकों में जमीनी आक्रमन शुरू कर दिये गए हैं आईडियफ ने 20 किलोमीटर का बफर जोन यहां पर बनाया है और इस 20 किलोमीटर के दाइरे में आईडियफ लगातार आगे बढ़ती हुए नजर आ रही है ग्राउन ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है आईडियफ की टांक ब्रिगेड ने बॉर्डर पार किया और उसके बाद में जो तबाही है वो लगातार सामने आ रही है आज जिलरी ब्रिगेड फायर पोजीशन में है इस्रेली एरफोर्स की दगातार निकरानी बनी हुई है कि ग्राउन पर जो अपरेशन हो रहा है उसमें एरफोर्स की जरुवत कहीं है तो नहीं शुरुवाती आक्शन अभी देखे जा रहे है हिजबुला के 50 से जादा ठिकानों पर अब तक हो चुकी है ऐसे में साथ हिजबुला कमांडर तो धेर हुए ही साथ हिजबुला कमांड सेंटर पर भी इस्रेल ने अटाक कर दिया है कई बहुमंजिला इमारते ऐसी हैं जो जमीदोज हो गई है और इन बहुमंजिला इमारतों में रहने वाले जो सिविलियन्स हैं उन्हें भी नुक्सान पहुंच रहा है कई कई मंजिल की जो इमारत हैं वो पल भर में जमीदोज हो चा रही है इन सब के बीच में इसराइल की रनीती अब आगे है क्या क्या तयारी है ये भी जाने है हेजबुल्ला के नेटवर्क को तबाह करना पूरी तरह से ये आईडियाफ का एक लक्ष है हमास की तरह ही यहां पर उसे नश्ट करना यानि के हेजबुल्ला के खात्मे के लिए आईडियाफ आगे बढ़ रही है हेजबुल्ला के टनल को द्वस्ट करना भी एक लक्ष है हेजबुल्ला की मिजाइल क्षमता को नस्त नाबूत करना क्योंकि आपको याद होगा इरान इस्राइल में जब टसल बढ़ रही थी तब हेजबुल्ला ने कई रॉकेट इस्राइल की तरफ दागे थे कुछ तो एर डिफेंस सिस्टम ने आसमान में ही नश्ट कर दिये लेकिन कुछ इस्राइल में गए थे फटे थे तबाही दिखिटी और उसी का पलटवार अब इस्राइल ने इतने बड़े इंतिकाम के तौर पर ले लिया है अब इस पूरे मामले को लेकर हिजब की प्रतिक्रिया भी सामया रही है क्योंकि जब हजबुल्ला चीफ मारा गया तब चारों तरफ इसके रियाक्शन्स में देखने को मिल रहे है हजबुल्ला की तरफ से कोई काउंटर अटाइक नहीं इस तरह से रियाक्शन आया है प्रतिक्रिया आई है, हिजबल्ला वेट अन वाच्च की स्थपी में है यानि कि वो पहले ठहरेगा थोड़ा देखेगा और फिर उसके बाद में जवाब देगा नसरल्ला की मौत के बाद में हिजबल्ला में बिकराव भी नजर आ रहा है हो सकता है कि नसरल्ला की मौत के बाद में ये जो बिखराव है ये अब अलग-अलग लक्शे को लेकर हो कोई कह रहा हो कि शान बैटना चाहिए कोई कह रहा हो कि जबाद देना चाहिए ऐसे में हेजबुला के कई कमांड सेंटर तबा हो गए हैं अलग-अलग तरस से वर्बादी नजर आ रही है और ये हमले अभी भी रुक नहीं रहे इसको लेकर वात हम करेंगे मेजर जनरल रिटायर जेके बंसल सर मेरे साथ में जुड़ गये हैं इससे बड़ी तबाही वार्डरी लिबनान में मचा चुका था लेकिन अब हेजबुला चीफ का मारा जाना फिर ये धमा के लगातार कॉंटीनियू आगे रखना और अब ग्राउंड ऑपरेशन शुरू करना मतलब क्या है और मकसद क्या है तैंक यू बड़ी मच माकसद जो है बिल्कुल क्लियर है देखिए जब साथ तक्तुमर का लास्ट एर हमला हुआ था इसराइल के उपर में तभी से जो हिजबुला जो है इसराइल के उपर में अटेक करता जा रहा है और इसराइल लास्ट बड़ा है उपरे जो बचे वड़ी हाइट में मार दिये गए स्पूल के अंदर में तब से जो है इसराइल काफी उनसे खफा है और खफा होने के सासाथ इसराइल को ये लगता है कि जब तक हम इसराइल को कतम नी करेंगे से 2006 में एक रिजोलूशन पास किया था यूए नो का समन समन जीरो वन उसके तरगत जो एक ब्लू लाइन बनी थी लेबनान और इसराइल के बीच में बॉर्डर बना था उसको एक बफर जोन डखा गया था और बफर जोन के अंदर में इंटरनाशनल पीस कीपिंग फोस थी ज तो अब इसराइल ने अत्मा फोकस इदर सुन कर दिया जो पहले से प्लैनिक थी और सबसे पहले जो पेजर में ब्लास्ट और उसके बाद आप देखेंगे अटैक पाटैक होते रहे वो जो हिजबुला की लीडर्सिप है सब बड़े-बड़े कमांडरों को मार दिया गया अब जैसे यह नसरला को खतम करने के बाद में फिर भी जो हिजबुला की अटैक होते रहे है अटैलियेटरी अटैक है लेकिन उनके अंदर में इतनी शक्ती नहीं रही है उसका कारण यह है कि हिजबुला की ले लिडर्शिप खतम हो गई है उनका नेटवर्क और जो कम्ट इस्टाइल का वो यह है कि एक वफर जोन बनाया जाए जो बोर्डर के और लितानी रिवर के भीच में अन्सेंद आपर जाएगा तो उनको यह सेफटी मैसुस होगी इसराइल को कि हम अभी सेफ हैं, उसी से हुँका जो मेर मकसद है, वो जो 60,000 लोग स्थाफित हैं, उसको वापस लाना है, तो इसी परह से वो काम कर रहा है, अब बाद में जो है कुछ अटैक जो उती ने भी किया है, लेकिन उती को पुरी तरस रिटेलियेट हो रहा है, एरा की हमत ने पाड़ी, तो देखते वे इस समय जो बहुत एग्रेसिव है, इसराइल और यह जो अभी हिजदुल्ला को खतम करके रहेगा, जी, जिस तरीके से हमास के खात्मे के लिए कदम आगे बढ़ाया, आइडियाफ ने, और जो तबाही हमने गाजा में देखी, वो किसी तो है, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि उसका अपना नुकसान नहीं होता, साथ आक्टूबर को जो हमला हुआ, जो बंदग बना लिये गए, उन बंदगों को छुडाना, फिर उस हमले का इंतकाम लेना, और हमास का खात्मा करना, फिर जो नसंगार हुआ, उसमें हजारो जिन्याओं का ध्यान नहीं, जितना आप पाना चाहते हो, उससे कहीं जादा तो बर्बाद कर रहे हो। और अब जो उसने आज सुबेरे दो बजे लेबनन में ग्राउंड इन्वेजन शुकू कर दिया, इस्राइल ने पूरी दुनिया को कास करके मिडलीज को एक साफ और सपस अंदेज दे दिया कि वो सेवन प्रंट वार के लिए पूरी तरह से त्यार है। इसके लिए कई जवानों की कुर्बानी चाहिए होती है देश को और किसी भी देशी सेना त्यारी करती है कि अगर कभी मौका आए तो वो अपनी जान की कुर्बानी देने से पीछे ना हटें। तो हाँ मैं आपकी बात से सहमादू इसराली सेना के सेनेकों की भी जान जा रही है लेकिन इस वकर जो इसराल के उपर पहले हमस ने हमला किया पिछले साथ अकूबर को उसके बाद लगातार हेजबुल्ला इसराल पे हमला कर रहा था। लेकिन पिछले दो-तीन हफ़ते में हेजबुल्la ने काफी तेज तीवरे से उत्री इसराल पे हमला करना चुद किया जादी इसराल इसराल ने भार आने नी दी लेकिन वहाँ पे इतनी जादी तापदोड हमले हुए हेजबुल्ला से कि उनने साथ अजार अपने नहीं करना चाहूंगा पिशले शाज जो यह साथ अक्टूबर का हमला हुआ उससे पहले 15 जुलाइक को पिशले साल मुसाद ने बेंजमिन नेतनियाओं को पूरी जानकारी दी दी कि हमस ऐसा हमला करेगा लेकिन नेतनियाओं ने मुसाद की एक ना सुनी लेकिन इस बारी ने नेतनियाओं वो गलती नहीं करना चाहते थे जो उन्होंने पिस्वे साल की और जैसी एक पुष्ट इंफॉर्मिशन दिली कि हेजबूला कुछ बड़ा प्लान कर रहा है उन्होंने पॉरण वहापे पेजर पर वोक्ताउं की तुरंट तो रियाक्शन देने से अभी बूला नजर आ रहा है लेकिन ऐसा नहीं कि इस बूला शांत रह जाएगा